अक्सर mis interview में पूछे जाने वाले कुछ ऐसे सवाल होते हैं जिनका आंसर हम उस समय नहीं दे पाते। ऐसा नहीं था कि हमें आता नहीं था उसका आंसर, सिर्फ एक रीज़न था इसके पीछे कि हमने प्रैक्टिस नहीं की थी। तो ऐसे ही mis interview में पूछे जाने वाले top 5 questions and answers लेके आपके सामने हाजिर हूँ। तो आइए Video को आरंभ करते हैं। Namaskar Dosto, मैं हूं अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। तो दोस्तों, जो हमारा टॉप 1 क्वेश्चन है उसकी ओर मूव करते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कुछ एम्प्लॉय के कोड दिए गए हैं, उनके नेम दिए गए हैं और उनकी अटेंडेंस 1 से 30 तारीख तक की उनकी अटेंडेंस यहाँ दी गई है। ठीक है, अब मुझे करना क्या है, count employee code and name wise P A and W and do sum. मतलब अब मुझे जैसे ये एम्प्लॉय है, इस एम्प्लॉय की मुझे अटेंडेंस काउंट करनी है कि कितना पी है, प्रेजेंट कितना है, कितना एब्सेंट है, कितना डब्लू है, और लास्ट में हमें टोटल करना है। तो ये हम कैसे करेंगे? तो बहुत से लोग क्या करते हैं, यहाँ काउंटिफ्स फॉर्मूले का यूज करने लगते हैं। आइए करके देखते हैं। जैसे मैंने यूज किया काउंटिफ्स, क्राइटेरिया रेंज, जैसे मैंने क्राइटेरिया रेंज पहले मैंने लिया ये आईडी, ठीक है, उसके बाद मैंने क्राइटेरिया क्या दिया, ये आईडी, ठीक है। दूसरा हमने क्राइटेरिया रेंज क्या दिया, एम्प्लॉय का नेम दिया, ठीक है, कॉमा क्राइटेरिया क्या दिया, ये नेम दिया। तीसरा हमने क्या दिया, क्राइटेरिया 3 हमने क्या दिया, आप लोग क्या करते हैं इस पूरे को ऐसे सेलेक्ट कर लेते हैं और क्या करते हैं उसके बाद फिर आप क्या करते हैं, कॉमा क्राइटेरिया में आप पी ले लिए, ठीक है, ऐसे ही करते हैं आप लोग, और ब्रैकेट बंद किया आपने और क्या किया, एंटर मार दिया। तो दोस्तों ये हमारा आ गया वैल्यू एरर। तो क्या आपको पता है वैल्यू एरर क्यों आता है, एन एरर क्यों आता है? अगर आपको रीज़न पता होगा तो आप सोल्यूशन तुरंत निकाल लोगे, लेकिन आपको रीज़न ही नहीं पता होगा तो आप सोल्यूशन नहीं निकाल सकते। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ वैल्यू एरर क्यों आता है। वैल्यू एरर इसलिए आता है कि जो आप वैल्यूज दे रहे हैं वो उसमें कुछ गलती है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या गलती है। दोस्तों आप इतना समझ लीजिए, जो हमारे काउंटिफ्स फंक्शन है और समिफ्स फंक्शन है, अगर आपने मल्टीपल क्राइटेरिया लगाया है और सारा क्राइटेरिया आपका क्या है वर्टिकल फॉर्म में है, तो आप हॉरिजॉन्टल फॉर्म में नहीं दे सकते हैं, वो वर्क नहीं करेगा, इसलिए वो उसने वैल्यू एरर दे दिया। या तो आपका पूरा जो मल्टीपल क्राइटेरिया है वो होना चाहिए हॉरिजॉन्टल फॉर्म में, ठीक है, या तो आपका पूरा क्राइटेरिया क्या होना चाहिए वर्टिकल फॉर्म में, तभी वर्क करेगा। जैसे मैं अभी क्या करूँगा, यहाँ काउंटिफ्स लिखूंगा। अब देखिए मैं यहाँ क्या किया, काउंटिफ्स क्राइटेरिया रेंज मैंने ये लिया, ठीक है, और ये ले लिया, ठीक है। दूसरा मैंने क्राइटेरिया रेंज ये लिया नेम को, और नेम को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया वर्टिकल फॉर्म अभी चल रहा है, और अचानक सडनली आपने चेंज कर दिया क्या, हॉरिजॉन्टल फॉर्म में, तो ये वर्क नहीं करेगा। इसके लिए क्या चाहिए, हमेशा हमारा वर्टिकल फॉर्म में ही रहना चाहिए, तभी ये फॉर्मूला वर्क करेगा, राइट। इतना आपको क्लियर है। तो यहाँ हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, आइए समझते हैं। यहाँ हम एक फॉर्मूला यूज करेंगे सम प्रोडक्ट। इसको हम पहले अप्लाई करते हैं फिर आपको दिखाएंगे। मैंने लिखा सम प्रोडक्ट, ठीक है, अरे वन मांग रहा है, तो मैं क्या करूंगा, एक और ब्रैकेट ओपन करूंगा क्योंकि मुझे क्राइटेरिया भी देना है। तो मैं क्या करूंगा, अब देखिए मैंने एक ब्रैकेट ओपन किया, अब मैं क्या करूंगा, this equal to दिस, ठीक है, ये हो गया हमारा, ब्रैकेट बंद किया। अब इसको मल्टीप्लाई करूँगा, फिर ब्रैकेट लगाऊंगा। अब मैं क्या करूँगा, इस नेम वाले को इससे मैच कराऊंगा फिर से, ठीक है, क्योंकि मुझे बोला है employ code and name wise बोला है, ठीक है। ब्रैकेट बंद किया, फिर से मल्टीप्लाई किया, ब्रैकेट ओपन किया। अब मैं क्या लिया, पी को लिया, दिस इक्वल टू ये, यहाँ से लेके पूरा मैंने सेलेक्ट कर लिया, ब्रैकेट बंद किया और फिर एक मैंने एक ब्रैकेट और बंद किया सम प्रोडक्ट का, ठीक है, और इंटर मार दिया। तो ये आपके पास प्रताप सिंह की अटेंडेंस आ गई 24 डेज, यानी ये प्रेजेंट है, ठीक है। अब मैं देखिए यहाँ जैसे चेंज करूँगा, एज करूँगा, देखिए 23 हो गया है ना, मैंने पी कर दिया तो देखिए फिर 24। तो ये मैकेनिज्म कैसे वर्क किया, आइए इसको समझते हैं। अभी मैं क्या करता हूँ, B eighteen equal to B seven से बी थर्टीन मैंने लिया था, ठीक है। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया और एफ नाइन प्रेस कर दिया। तो अभी इसके अंदर क्या फॉर्मूला वर्क किया आप देखिए, false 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 false, last में ट्रू आया। क्यों आया? क्योंकि लास्ट में इसने मैच किया कि ये आईडी हमारा लास्ट में यहाँ है, तो ये इसने ट्रू दे दिया, राइट। इसको मैंने मल्टीप्लाई किया किससे, इसको भी समझ लेते हैं, नेम से, ठीक है। एफ नाइन मैंने प्रेस किया। अब मैंने इसको इससे मैच कराया था तो इसमें भी देखिए false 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 false, last में ट्रू आया, ठीक है। तो क्या किया, जब ट्रू और ट्रू, जब फॉल्स एंड फॉल्स हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ज़ीरो आएगा। जैसे मैंने आपको यहाँ देखिए समझाने के लिए लिखा है, ट्रू और ट्रू मल्टीप्लाई करते हैं तो वन आता है, true false multiply zero, false false multiply zero. तो इसने क्या किया, ट्रू और ट्रू को मल्टीप्लाई किया तो वन आया, बाकी सबका ज़ीरो आ गया अंदर। अब देखिए इसको समझिए क्या होगा। अब मैं जब इसको मैच कराया मैंने तो हुआ क्या, आप ध्यान से समझिएगा, एफ नाइन मैंने दाब दिया तो ये क्या किया, अब मैं इधर जाता हूँ पहले, फिर आपको समझाता हूँ। तो अब इसे ध्यान से समझिए, अब हुआ क्या, जैसे फॉल्स मल्टीप्लाई किया, फिर फॉल्स मल्टीप्लाई किया और फिर ट्रू, तो ये हमेशा जीरो ही आएगा, क्योंकि फॉल्स इंटू फॉल्स क्या हुआ जीरो, और जीरो इंटू ट्रू क्या हुआ जीरो। तो इस तरह हमारा आपस में सभी ने मल्टीप्लाई किया, ठीक है, तो सारे जगह ज़ीरो आया। लेकिन जब लास्ट में पहुंचा जहां हमारा ट्रू है, तो ट्रू को ट्रू से मल्टीप्लाई किया तो वन आया, ठीक है। और फिर वन को जब यहाँ तो हमारा कंडीशन ट्रू होगा तो वन इंटू ट्रू तो वन आएगा। तो इस तरह हमारा क्या हुआ, ट्रू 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 चलता गया तो वन आता गया, ट्रू की जगह वन होता गया। और सम प्रोडक्ट फार्मूला क्या करता है, उसको जोड़ देता है। तो इसने क्या किया, लास्ट में जोड़ दिया, ठीक है। तो हमारा रिजल्ट आ गया ट्वेंटी फोर, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और मैंने प्रैक्टिस फाइल भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी, आप मेरे साथ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो ये हमारा क्या ट्वेंटी फोर। इसी तरह हम क्या करेंगे, सारे को कर लेंगे हम। तो अब हम क्या करेंगे, इसको फ्रीज कर देंगे, ठीक है, इसको भी फ्रीज कर देंगे, और इस लास्ट वाले को फ्रीज कर देंगे, ठीक है। ब्रैकेट बंद किया और इसको कॉपी करके पेस्ट किया और यहाँ भी पेस्ट किया, ठीक है। इतना हो गया। अब यहाँ हमने लास्ट में सम फॉर्मूला अप्लाई कर लिया और इसको जोड़ दिया, तो ये हमारा आ गया थर्टी डेज। अभी आप देखिए प्रताप सिंह की कितनी है, थर्टी डेज में हमको काउंट करना था, तो ये हमारा आ गया टोटल थर्टी डेज। ट्वेंटी फोर इसका पी है, टू एब्सेंट है और चार डब्लू है। आप देख रहे हैं डब्लू यहाँ पे है, एक दो तीन चार। इसी तरह आप यहाँ कोई भी आईडी लिखेंगे, जैसे मैं इसकी आईडी लिखता हूँ महेंद्र सिंह की, ये वाली आईडी मैंने कॉपी किया, यहाँ पेस्ट किया और मैंने महेंद्र सिंह को भी कॉपी किया और यहाँ पेस्ट किया, तो ये देखिए इसकी अटेंडेंस आ गई। इस कॉन्सेप्ट पे अगर आपके कोई भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप इजीली उसको क्रैक कर सकते हैं। मैंने आपको सबसे बड़ा ट्रिक्स क्या बताया कि काउंटिप्स और समिप्स पूरा जो हमारा फॉर्म है वो या तो वर्टिकल होगा या तो हॉरिजॉन्टल होगा, तभी ये वर्क करेगा। बहुत लोग इस कन्फ्यूजन में रहते हैं कि आखिर ये फॉर्मूला क्यों नहीं वर्क कर रहा, ठीक है। तो इतना आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है यहाँ पे, इसकी प्रैक्टिस करिए तो इस तरह के जो भी क्वेश्चन होंगे इंटरव्यू में आप इजीली क्रैक कर लेंगे। तो चलिए अपने टॉप टू क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अब दोस्तों इसमें मेरा क्या क्वेश्चन है, आप देखिए, find out where zero value is coming continuously four times in a row, if true then show ID number, otherwise leave blank. दोस्तों आपसे जो भी क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है उसे ध्यान से पहले समझिए कि आखिर क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है। आप लोग क्या करते हो, तुरंत फॉर्मूला अप्लाई करने लगते हो और आंसर आता नहीं है, बार बार आप लोग फॉर्मूला चेंज करते हो, अप्लाई करते हो। तो एक हमारा टाइम लिमिट भी होता है इंटरव्यू में, उसी टाइम लिमिट के अंदर हमें इंटरव्यू को भी क्रैक करना है, तो इस चीज़ का आप ध्यान दीजिए। अभी आप देखिए यहाँ क्या है, find out where zero value is coming, तो ये मुझे फाइंड करना है कि इसमें जीरो वैल्यू कहाँ आ रही है कंटिन्यूसली फोर टाइम्स, यानी लगातार चार बार वैल्यू कहाँ आ रही है। जैसे देखिए एक दो तीन चार यहाँ आ रही है, यहाँ नहीं आ रही क्योंकि यहाँ तीन बार है। अगर if true then show ID number, अगर सही है तो आईडी नंबर दे दो, अदरवाइज उसको ब्लैंक छोड़ दो। तुरंत आप समझ जाइए कि लॉजिक से रिलेटेड है तो तुरंत आप इफ फॉर्मूले का यूज करिए, ठीक है। ट्रू आएगा तो हम यहाँ क्या दे देंगे, आईडी नंबर सेलेक्ट कर लेंगे, फॉल्स आएगा तो हम उसको डबल इन्वर्टेड कामा लगा देंगे तो ब्लैंक हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको लॉजिक से रिलेटेड सारे फॉर्मूले समझने हैं तो मैंने लिंक ऊपर आई बटन पे दे दिया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है कि आखिर लॉजिक फॉर्मूले को हम किस सिचुएशन में अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो आइए अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे बड़ा हमारा चैलेंज क्या आता है, लॉजिकल टेस्ट, क्योंकि ट्रू और फॉल्स तो हम दे देंगे, आईडी नंबर सिलेक्ट कर लेंगे तो आईडी नंबर आ जाएगा और फॉल्स में हम क्या लिखेंगे, डबल इन्वर्टेड कामा, तो ब्लैंक। तो सबसे बड़ा चैलेंज हमारा क्या है, लॉजिकल टेस्ट। तो लॉजिकल टेस्ट में क्या पूछ रहा है इसे ध्यान से समझिए। यहाँ, यहाँ आपका बोल रहा है कि कंटिन्यूसली ज़ीरो, ठीक है, यानी लगातार हमारे पास चार बार ज़ीरो कहाँ आ रहा। तो इसके लिए सबसे पहले हमारे पास हमें पता होना चाहिए कि आखिर हमें कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है, तभी हम यूज़ करेंगे। तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है सर्च। सर्च का क्या काम है कि जो भी आप टेक्स्ट सर्च कराएंगे उसकी पोजीशन बताता है। तो हम फाइंड टेक्स्ट में क्या लिखेंगे, डबल इन्वर्टेड कामा में कंटिन्यूसली फोर टाइम्स ज़ीरो डाल देंगे, ठीक है। क्लोज कर दिया।
अब विद इन टेक्स्ट, तो विद इन टेक्स्ट हम अगर इसको सेलेक्ट करेंगे तो इसमें तो आप देख रहे हैं हमारे पास वैल्यू अलग अलग कॉलम में है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, इस सारे वैल्यू को एक साथ जोड़ना पड़ेगा। तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला, हमारे पास तीन फॉर्मूले होते हैं, टेक्स्ट ज्वाइन, कंकैटनेट और एंड फंक्शन। तो सबसे बढ़िया होता है टेक्स्ट ज्वाइन। अगर आपके एक्सेल में है तो आप टेक्स्ट ज्वाइन यूज करिए। इसका क्या बेनिफिट्स है मैं आपको बताता हूँ। तो अब मैं यहाँ क्या करूँगा, देखिए कॉन्कैटनेट मैं यूज़ कर रहा हूँ, टेक्स्ट ज्वाइन का मैं आपको बेनिफिट बता रहा हूँ। तो अब क्या लिख रहा है मुझे, टेक्स्ट वन, टेक्स्ट टू, तो मैं क्या करूँगा एक एक, अब मुझे क्या करना पड़ा, अभी आप देख रहे हैं इसमें मुझे एक एक सिलेक्ट करना पड़ा, लेकिन टेक्स्ट ज्वाइन में आप डायरेक्ट रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं, ये बेनिफिट्स है, ठीक है। ये मैनुअली मुझे इतना करना पड़ रहा है, यही बेनिफिट है टेक्स्ट ज्वाइन फॉर्मूले का, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सारे को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, ब्रैकेट बंद किया, ठीक है, इतना किया, और क्या अब मेरे पास क्या आ जाए, फिर मैंने एक और ब्रैकेट बंद कर दिया, वैल्यू ऑफ ट्रू, तो हम क्या कर लेंगे, तुरंत आईडी नंबर सेलेक्ट कर लेंगे, सॉरी कॉमा लगाएंगे, वैल्यू ऑफ ट्रू तो हम आईडी नंबर सेलेक्ट कर लेंगे, कॉमा वैल्यू फॉल्स तो डबल इन्वर्टेड कॉमा दे दिया, ब्लैंक आ जाए बस। तो अब हम इस फॉर्मूले को ड्रैग कर देंगे तो हमारे पास देखिए रिजल्ट आ गया। जहाँ जहाँ लगातार चार बार ज़ीरो था आप देख रहे हैं वहाँ हमारे आईडी नंबर आ गया। अब आप देखिए ये जो वैल्यू एरर आ रहा है इसे आप कैसे दूर करेंगे, एक फॉर्मूला हमारा होता है इफ एरर, तो लास्ट में आप इफ एरर लगा दीजिए, ठीक है। तो ये हमारी हो गई वैल्यू, अगर एरर हो तो हमारे पास क्या आ जाए, डबल इन्वर्टेड कामा कर दीजिए, यानी ब्लैंक आ जाए, ब्रैकेट बंद, इंटर। तो अभी आप देखेंगे कि हमारे पास आ चुका है। तो ये कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे। अगर कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, इसकी भी आप प्रैक्टिस करिए, ठीक है। चलिए टॉप थ्री क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अब दोस्तों इसमें आपका क्या है, reverse the name but don't use serial number tricks, ठीक है। तो serial number tricks that means कि बहुत से लोग क्या करते हैं, वन टू लिखते हैं, ठीक है, इसको सेलेक्ट करते हैं, ड्रैग करते हैं और क्या करते हैं, यहाँ फिल्टर लगाते हैं और इसको जस्ट क्या कर देते हैं, लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। तो ये देखिए आपका ये जस्ट रिवर्स हो गया। तो ये टेक्निक्स बोल रहा है यूज़ नहीं करना है। तो हम क्या यूज़ करेंगे, इसको करने के मेरे पास दो तरीके हैं, लेकिन मैं आपको सबसे ईजी वाला तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। मैं क्या करूँगा, एक्स लिखिए, एक्स ये कौन सा रो है आपका, देखिए एक्स एच ट्वेंटी, तो एक्स एच ट्वेंटी लिखिए, इतना आपने लिखा। अब यहाँ क्या लिखिए, X H nineteen, X H nineteen लिखिए, सॉरी, ठीक है, इतना आपने लिखा। अब आप क्या करिए, इसको जस्ट सेलेक्ट करिए और इसको ड्रैग कर दीजिए। तो ये क्या हो गया हमारा, रिवर्स हो गया, एच ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन, सेवनटीन, ठीक है, नाइन तक आ गया। अब आप क्या करिए, इसको सेलेक्ट करिए, कंट्रोल एफ करिए, ठीक है, यहाँ क्या लिखेंगे, फाइंड what में एक्स और रिप्लेस में इक्वल टू कर दीजिए और रिप्लेस ऑल, काम आपका हो गया। चलिए अपने टॉप फोर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ क्या लिखा है, if texture is juicy and colour is green या red then okay, otherwise not okay, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हैं क्या हमारे पास जूसी दिया है, ठीक है, ये इसमें से कंपलसरी है कि जूसी होना चाहिए, और दूसरा इसमें कलर में क्या कॉम्बिनेशन है कि ग्रीन हो अदरवाइज रेड हो। तो इसमें हम लॉजिक से रिलेटेड है तो हम तुरंत इफ फंक्शन का यूज करेंगे। अब इफ के साथ हम लॉजिक क्या देंगे, अब लॉजिक को समझिए, क्योंकि हमारे पास इसमें कंपलसरी क्या है, दो, एक तो जूसी ये कंपलसरी है, दूसरा क्या है ये ग्रीन या रेड, ये भी कंपलसरी है, यानी ग्रीन या रेड तभी हमारे पास ओके आए, अदरवाइज नॉट ओके. तो लॉजिक टेस्ट में हम क्या करेंगे, तुरंत एंड जोड़ेंगे, this equal to double inverted comma में लिखेंगे juicy, double inverted comma close, ठीक है। और दूसरा लॉजिक क्या देंगे, अब देखिए ग्रीन या रेड, तो हमारे पास एक फंक्शन होता है और, और क्या काम करता है, इसमें आप मल्टीपल कंडीशन दे सकते हैं, लेकिन अगर कोई भी एक वैल्यू ट्रू हुई तो वो ट्रू देगा, तो इसमें हम तुरंत और जोड़ देंगे, ठीक है। तो क्या देंगे, this equal to green, ठीक है, comma this equal to red, ठीक है, ब्रैकेट बंद, एक और ब्रैकेट बंद एंड का, और अब हम कॉमा लगा के वैल्यू ट्रू तो डबल इन्वर्टेड कामा में ओके, अदरवाइज क्या हमारा डबल इन्वर्टेड कामा में not okay, double inverted comma close, bracket बंद, एंटर। तो ये देखिए आपका आ गया ओके, अदरवाइज नॉट ओके. आप चेक कर सकते हैं, ये रिजल्ट आपके सामने आ गया। कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट करके आप मुझे पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों अपने टॉप 5 क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी आप देख रहे हैं यहाँ लिखा है count number of character given text, यानी यहाँ आपके सामने कुछ टेक्स्ट दिए गए हैं, इसका कैरेक्टर मुझे काउंट करना है, यानी इस दोनों का कैरेक्टर टोटल कितना है यहाँ काउंट करना है और इस इन दोनों का यहाँ पे। तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला क्या होता है, लेन। लेन हम सेलेक्ट करेंगे, अगर इसको हम सेलेक्ट करते हैं ब्रैकेट बंद, तो ये बता देगा हमारे पास 7 कैरेक्टर है। देखिए लखनऊ जब आप काउंट करेंगे तो नंबर ऑफ कैरेक्टर इसमें 7 है, ठीक है। लेकिन अगर हम क्या करेंगे, लेन इस दोनों रेंज को सेलेक्ट करेंगे और ब्रैकेट बंद करेंगे तो ये एरर बता देगा। क्यों एरर बता रहा? क्योंकि ये अलग-अलग नहीं काउंट करता, ये जब कैरेक्टर एक साथ होंगे तो ही काउंट करके बताएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, देखिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है and function, concatenate function, text join function, तो हम एंड ही सिंपल यूज़ करते हैं। हम क्या करेंगे, इसको अभी देखिए मैंने इसको लिया और एंड इसको लिया, ठीक है, ब्रैकेट बंद, तो ये देखिए एक साथ कंबाइंड हो गए। अगर मान लीजिए अब मैं क्या करूँगा, लेन इसमें यूज कर लूँगा। अभी दोस्तों Video स्किप मत करिएगा, लेन मैंने यूज किया, इसको सेलेक्ट किया, तो देखिए अब ये काउंट करके बता रहा है कि 11 कैरेक्टर है। तो अब जस्ट हम क्या करेंगे, इस लेन के अंदर, अब आप देखिए इक्वल टू लेन, अब मैं इस लेन के अंदर ही एंड फंक्शन का यूज़ कर लूँगा, दिस एंड दिस, ब्रैकेट बंद। तो ये क्या हुआ, ई नाइन और एफ नाइन जैसे कंबाइंड हुआ तो इस तरह हुआ अंदर, इसके अंदर, और ये लेन क्या किया, इसके कैरेक्टर को काउंट करके बता दिया, ये देखिए, है ना दोस्तों। तो दोस्तों Video पसंद आया तो Video को लाइक शेयर कमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। जय हिंद।